तो वेलकम बैक दोस्तों, एक बार फिर से बात करेंगे हम greater Noida प्राधिकरण के बारे में। तीन और कंपनियों ने दोस्तों यीडा में ली ज़मीन, 22 करोड़ रुपए का निवेश और 380 को दोस्तों मिलेगा रोजगार। कोरोना संकट के बावजूद यीडा सिटी एरिया में औद्योगिक निवेश जारी है। शुक्रवार को भी यमुना प्राधिकरण ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए तीन कंपनियों को भूखंड आवंटित किए। तीनों कंपनियां यहां पर करीब 22 करोड़ रुपए का निवेश करेंगी। इससे यहां पर 380 लोगों को रोजगार मिलेगा। यमुना प्राधिकरण ने औद्योगिक भूखंडों के लिए योजना निकाली हुई है। निवेश मित्र के जरिए आवेदन करने वाली कंपनी के प्रतिनिधियों का वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए साक्षात्कार लेकर आवंटन किया जा रहा है। सीईओ डॉक्टर अरुणवीर सिंह की अध्यक्षता में गठित समिति ने पांच कंपनियों का साक्षात कर लिया। इसमें तीन कंपनियों को भूखंड आवंटित किए गए हैं। जिन कंपनियों को भूखंड आवंटित किए गए हैं उनमें multiply paper packaging industries private limited, Sivesh Udyog private limited व सीवीएस टेक्नोलॉजी प्राइवेट लिमिटेड शामिल हैं। ये कंपनियां निवेश मित्र के जरिए अपने आवंटन पत्र अपलोड कर लेंगी। साक्षात्कार के मौके पर एसईओ रविंद्र सिंह, ओएसडी शैलेंद्र भाटिया, जीएम परियोजना के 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 सिंह आदि दोस्तों मौजूद रहे। तो तीन और कंपनियों ने यीडा में दोस्तों जमीन ले ली है। 22 करोड़ रुपए का निवेश होगा और 380 लोगों को रोजगार मिलने के दोस्तों यहाँ पर अवसर हैं। डेवलपमेंट तो होगा ही होगा। दोस्तों ये greater Noida से बड़ी अपडेट थी। तो jewar airport plus greater Noida की सारी अपडेट पाने के लिए आज ही हमारे youtube channel को ज्वाइन करें। Thanks for watching, have a great day.